House of Wellness के एक नए एपिसोड में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। आज बड़े क्विकली हम बात करने वाले हैं हम हमारे लिवर को और इम्प्रूव करने के लिए होम सेटअप में क्या खा सकते हैं हमारे किचन से। तो एक कांच की बॉटल लीजिए, प्लास्टिक के हम अगेंस्ट हैं एज मच एज पॉसिबल। वो कांच की बॉटल में एक लीटर पानी भरिए, उसमें पाँच पुदीने के लीव्स और दस तुलसी के लीव्स अच्छे से धो करके डाल दीजिए और पूरा दिन आप इस बॉटल से पानी का सेवन कीजिए। ये कम से कम आप हफ्ते में तीन बार कर सकते हैं, जिससे आपके लिवर को एक अच्छा क्लेंस मिल जाएगा। ये बहुत एक जेंटल क्लेंस है। अब मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, आपको चाहिए तो आप एक पेन पेपर लेके नोट कर लीजिए। मैं रेसिपी की इंग्रेडिएंट्स को दो बार बोलूँगी। ये जो मिक्सचर मैं आपको बताने वाली हूँ, जब आपको लगता है कि अल्कोहल का सेवन थोड़ा ज़्यादा हुआ है या बहुत सारी you know दावतें हुई है, कोई आपने शादी या फंक्शंस अटेंड किए हैं एक दो चार दिन तक और बहुत हैवी खाना हो गया है, या फिर आपको एंटीबायोटिक्स डॉक्टर ने दिया है, आ, कुछ भी जो आपको लगता है कि लिवर को थोड़ा डिस्टर्ब कर सकता है, तो आप इसका एक मिश्रण बनाइए। इसके लिए आपको क्या करना है, इक्वल प्रपोर्शन, इक्वल पार्ट्स में आपको दालचीनी का पाउडर, अलसी पाउडर मतलब फ्लैक्स सीड्स, सौंफ का पाउडर, फेनल सीड्स मतलब, टर्मरिक मतलब हल्दी, खसखस का पाउडर उसको इंग्लिश में पॉपी सीड्स बोलते हैं, मेथी पाउडर मतलब फेनुग्रीक का पाउडर और जीरा पाउडर जिसको क्यूमिन सीड्स बोलते हैं। मैं वापस इसको सिर्फ हिंदी में रिपीट करती हूँ। दालचीनी का पाउडर, अलसी का पाउडर, सौंफ का पाउडर, हल्दी का पाउडर, खसखस का पाउडर, मेथी पाउडर और जीरा पाउडर। ये सब चीज़ें आप इक्वल लीजिए और इसका पूरा मिक्स कर दीजिए। एक चिमटी खाने के आधे घंटे बाद, लंच के बाद, और उतना ही अमाउंट डिनर के बाद तीन दिन तक लीजिए, फिर बंद कर दीजिए। सो, ये थोड़ा एक स्ट्रॉन्गर डिटॉक्स होता है आपके लिवर के लिए। फिर हम बात करेंगे लिवर क्लेंजिंग फूड की, जो अगेन आपको होम सेटअप में मिलता है।
लहसुन जिसे गार्लिक कहा जाता है, बहुत ही अच्छा होता है लिवर हेल्थ के लिए। मैं काफ़ी बार पहले भी बता चुकी हूँ, इस बार भी वापस बताऊँगी कि लहसुन को थोड़े-थोड़े छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दीजिए, उसको प्लेट पे रहने दीजिए, एयर से मिलने दीजिए, फिर उसको आप खाने में यूज़ करें। अब बात करते हैं सिट्रस फ्रूट की, तो सिट्रस फ्रूट भी लिवर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सब हमारे जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं, oranges, grapefruit, sweet lime, all very good for liver health. Broccoli, cauliflower मतलब गोभी, टर्मरिक मतलब हल्दी, अ, अखरोट, बीट रूट, गाजर, ये सब बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे लिवर हेल्थ के लिए। एप्पल्स भी बहुत अच्छे होते हैं। ग्रीन टी बहुत अच्छी होती है, लेकिन ये बात हमको याद रखना है कि हमको फूड लेबल्स पढ़ने आना चाहिए। ग्रीन टी लिवर के लिए अच्छी होती है, लेकिन ग्रीन टी का जो एक्सट्रैक्ट होता है वो लिवर के लिए हानिकारक होता है। तो ग्रीन टी बहुत अच्छी होती है, लेकिन जहाँ पे भी आप फूड लेबल पे पढ़ते हैं कि ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है, प्लीज़ उसे वापस शेल्फ पे रख दीजिए। हमको घर पे लाना ही नहीं है, हमको इसका सेवन करना ही नहीं है। ये बात जहन में रखना बहुत ही ज़रूरी है। और क्या हैबिट्स हमको करना चाहिए कि हमारा लिवर खुश रहे? अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो एक हेल्दी तरीके से आप वज़न कम करें। हम आपकी जो डाइट है उसे बैलेंस्ड रखें। अब तक तो सबको ही पता है, lot of fibre in the diet, अच्छे अमाउंट का फ्रूट्स और वेजिटेबल्स लेना ज़रूरी होता है। जो वाइट कलर के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जैसे मैदा में होता है, तो हमको रस्क और बिस्किट और पाव, वाइट ब्रेड, ये सब का सेवन बिल्कुल मिनिमल मतलब हो सके तो नहीं करना चाहिए। नूडल्स, पास्ता, इसे प्लीज़ हाथ मत लगाएँ। फिर हम बात करेंगे आ, हमारे पानी का सेवन बहुत अच्छा होना चाहिए, अनलेस आपको डॉक्टर ने बोला है कि आपको पे फ्लूइड रिस्ट्रिक्शन इंपॉर्टेंट है रखना, शायद हार्ट या किडनी की वजह से, नहीं तो ढाई से तीन लीटर पानी पीना बहुत ही ज़रूरी है। रेगुलर एक्सरसाइज आपके लिवर को बहुत खुश रखता है। जो लिवर का फैट होता है, एक्सरसाइज उसे कम करने में बहुत मदद करती है। अल्कोहल का अगर आपको सेवन करना बहुत ही ज़रूरी है तो उसे ज़िम्मेदारी के साथ रिस्पॉन्सिबली यूज़ करें। स्मोकिंग का सेवन नहीं करना चाहिए, और अगर आप स्मोक करते हैं तो जितना कम हो सके उतना कीजिए। हमारे अराउंड जो केमिकल पेस्टिसाइड्स होते हैं, इंसेक्टिसाइड्स होते हैं और एरोसॉल्स होता है, चाहे वो रूम को सुगंध करने के लिए हम you know bar bar use करते हैं, ये सब चीज़ें हमारे लिवर को दुखी करती हैं, तो avoid as much as possible.
और लास्टली मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगी कि जो दवाई होती है, जैसे पेन रिलीवर्स होता है, सर में दर्द हो रहा, चलो एक गोली खा लेते हैं, और बैक में दर्द हुआ, गोली खा लेते हैं, घुटने में दर्द हुआ, गोली खा लेते हैं, अरे आज सुबह उठी मेरा गला ख़राब है, चलो मैं फार्मासिस्ट को फ़ोन करके एक एंटीबायोटिक का कोर्स कर लेती हूँ। सेल्फ मेडिकेशन या केमिस्ट से पूछकर दवाई लेना या फार्मेसी में जाकर दवाई खुद से शुरू करना, ये सब हमारे लिवर को डैमेज करता है। अगर आप एक क्रोसिन भी लेते हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर की सुपरविजन में लीजिए। Get in touch with your family doctor के क्या आपको ज़रूरी है एंटीबायोटिक्स लेना अगर गला ख़राब है, हो सकता है कुछ वायरस हो जो अपने आप निकल जाए। So to cut a long story short, जो भी आप दवाई लेते हैं एक्स्ट्रा ना लें, डॉक्टर से बिना पूछे सेल्फ मेडिकेट ना करें, इससे लिवर डैमेज होने का चांस बहुत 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 हाई होता है। दवाई और अल्कोहल का सेवन साथ में ना करें, ये कॉम्बिनेशन लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। अपने डॉक्टर से बात करिए कि हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी के लिए आपको वैक्सीनेशन ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है। And all the best, I hope that आप ये सब हैबिट्स फॉलो करें ताकि आपका लिवर बहुत ही बहुत ज़्यादा खुश हो और स्माइल करे। And cheers to wellness, stay happy, stay blessed.